तो हेलो एवरीवन, आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं ना वो है lead poisoning. metallic poisons की सीरीज़ में इससे पहले मैं मरकरी के ऊपर पूरी वीडियो बना चुका हूँ, chronic mercury poisoning, acute mercury poisoning पूरी। सो आज हम lead poisoning पढ़ने जा रहे हैं। तो इसमें ना देखो, लेड जो होता है कोई पर्सन इनहेल कर लेता है ना तो ये टेन टाइम्स ज़्यादा डेंजरस होता है as compare to an ingested, ठीक है। तो इनहेलेशन से ज़्यादातर इसकी पॉइजनिंग होती है। अब और कैसे हो सकती है? एब्जॉर्प्शन फ्रॉम स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन, स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन पे इसका एब्जॉर्प्शन हो गया है और इंजेक्शन की वजह से भी पॉइजनिंग हो सकती है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, कैसे हमारी बॉडी में लेड जब चल, चला जाता है तो कैसे एक्ट करता है? तो ये हमारे एंजाइम्स के सल्फाइड्राइल ग्रुप्स के साथ बाइंड करता है और क्या करता है, ये स्पैज्म करता है कैपिलरीज और आर्टेरियोल्स में मसल्स का, और डिपॉजिट हो जाता है ब्रेन और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, जिसकी वजह से एंसेफेलोपैथी भी हो जाती है। और ये इंटरफेयर करता है बेसिकली इस एंजाइम के साथ, डेल्टा अमीनो लिवुलिनिक एसिड डिहाइड्रेस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एंजाइम है, ए एल ए बोलते हैं इसको, ठीक। अब लेड के सोर्सेज क्या हैं, कहाँ कहाँ से लेड हमारे पास आता है? तो लेड एसिटेट्स होते हैं, लेड ऑक्साइड्स होती हैं, लेड कार्बोनेट्स होते हैं जिन्हें हम वाइट लेड बोलते हैं, टेट्रा ऑक्साइड होती है जो सिंदूर होता है वो लेड टेट्रा ऑक्साइड होता है, और क्रोमेट, ठीक है, और टेट्राइथाइल लेड। अब ये जो टेट्राइथाइल लेड होता है ना, ये पेट्रोल में डाला जाता है, जिससे कि पेट्रोल या फिर जो व्हीकल ऑयल होते हैं ना उनमें डाला जाता है, जिससे उनमें नॉकिंग ना हो। तो ये एक एंटी नॉकिंग एजेंट है। नॉकिंग का मतलब होता है इंजन जो साउंड प्रोड्यूस करता है ना व्हीकल जब चलते हैं उस टाइम, और यही सबसे ज़्यादा पॉइजनस होता है, ठीक है। Now coming to acute lead poisoning. Acute lead poisoning होती कैसे है, तो इसके सिम्टम्स कैसे आएंगे? सिम्टम्स जैसे मरकरी पॉइजनिंग में, आर्सेनिक पॉइजनिंग में आते हैं वैसे ही होते हैं, बट डायरिया नहीं होता, उसकी जगह कॉन्स्टिपेशन होता है और साथ में ब्लैक ऑफेंसिव स्टूल होते हैं। क्यों ब्लैक ऑफेंसिव स्टूल क्यों होते हैं? इसमें लेड सल्फाइड का फॉर्मेशन होता है, जिसकी वजह से ब्लैक और ऑफेंसिव स्टूल आते हैं। अब देखते हैं कि एक्यूट lead poisoning के सिम्टम्स क्या क्या होंगे, ठीक है। एक्यूट lead poisoning में होगा क्या क्या, तो सबसे पहले जीआईटी पे क्या सिम्टम आएंगे? मेटालिक टेस्ट होता है, थर्स्ट होती है बहुत ज़्यादा, नोजिया, वॉमिटिंग, कॉलिकी पेन होता है, कॉन्स्टिपेशन होता है और ब्लैक स्टूल आते हैं due to formation of lead sulphide. Nervous system पे देखते हैं तो नर्वस सिस्टम पे बेसिकली टेट्राइथाइल लेड की वजह से ज़्यादातर पॉइजनिंग होती है, जिसको हम लेड एंसेफेलोपैथी कहते हैं, ठीक है। इसमें होता क्या है, हेडेक होता है, स्लीपलेसनेस होती है, ट्रेमर्स आते हैं, कहाँ कहाँ पे, आईज, माउथ, फिंगर्स, ठीक है, एपैथी होती है, कन्वल्जन्स होता है, डेलीरियम होता है और विजन लॉस हो सकता है। Now muscles और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे क्या होगा, तो लेग में क्रैम्प्स आते हैं, आर्थ्रल्जिया मतलब कि जॉइंट्स में पेन होता है, पैरालिसिस होता है लिम्स का, और किडनी के अंदर स्कैंटी यूरिन, ठीक है, यूरिन की क्वांटिटी बहुत कम होती है। लेड जो होता है ना, ये ब्लड टेस्टिस बैरियर को क्रॉस कर सकता है, जिसकी वजह से ये ब्लास्टोफोरिक इफेक्ट कॉज करता है स्पर्मेटोजोआ के ऊपर। अब ये ब्लास्टोफोरिक इफेक्ट क्या होता है? ब्लास्टोफोरिक इफेक्ट का मतलब है जो लिक्विफैक्शन टाइम है ना सीमन का, वो बढ़ जाता है और सीमेन की क्वांटिटी कम हो जाती है। This is known as blastoporic effect on spermatozoa. तो ये lead poisoning के अंदर होता है क्योंकि लेड जो होता है ये ब्लड टेस्टिस बैरियर को क्रॉस कर सकता है, ठीक है। अब इसकी फेटल डोज देखते हैं। तो ना एब्जॉर्ब्ड अगर हो गया है तो लेड की तो 0.5 ग्राम होती है फेटल डोज। अगर लेड एसिटेट है तो 4 ग्राम फेटल डोज होती है, और टेट्राइथाइल लेड है तो और वो भी प्योर, तो एक से दो ड्रॉप्स के अंदर पर्सन की डेथ हो जाती है। फेटल पीरियड कितना होता है? दो से तीन दिन के अंदर। और एक्यूट lead poisoning ना बहुत रेयर होती है। अब एक्यूट lead poisoning में हम ट्रीटमेंट क्या क्या देते हैं, तो ये डिपेंड करता है कि पॉइजन इंजेस्ट किया है या स्किन के कॉन्टेक्ट में आया है। अगर पॉइजन इंजेस्ट किया है तो आ, सबसे पहले स्टमक वॉश करते हैं मैग्नीशियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट के वन परसेंट सोल्यूशन के साथ, और ये क्या करता है, लेड सल्फेट फॉर्मेशन कर देता है, जिसकी वजह से उसको वॉश आउट कर दिया जाता है पानी के साथ। या फिर मॉर्फिन और एट्रोपिन देते हैं जो कि कोलिक में रिलीव करता है। मैंने बताया था कि सिम्टम में क्या होता है कि पेट में बहुत दर्द होता है, कोलिक होता है, तो उसको रिलीव करने के लिए मॉर्फिन और एट्रोपिन देते हैं। Bowel is clear to get rid of re excreted lead, तो होल बावल इरिगेशन करके बावल को क्लियर कर देते हैं। कैल्शियम रिच डाइट देते हैं, क्यों? जिससे कि जो लेड है ना वो स्केलेटन में डिपॉजिट हो जाए और उसके इम्पैक्ट कम आए, सर्कुलेशन में ना रहे वो। तो स्केलेटल डिपोजिशन करवाने के लिए हम कैल्शियम रिच डाइट देते हैं। आपको अच्छे से याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और हम ट्रीटमेंट में क्या देते हैं, ईडीटीए देते हैं जो कि कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन कर लेता है, जिसकी वजह से चिलेशन बोलते हैं उसको, और लेड एक्सक्रीट हो जाता है। और पेंसिलामीन भी देते हैं, ये दोनों एज एन एंटीडोट वर्क करते हैं। डायलिसिस करते हैं, दो तरह का डायलिसिस कर सकते हैं, पेरिटोनियल डायलिसिस भी होता है और हीमोडायलिसिस भी। इसमें हम पेरिटोनियल फ्लूइड को पूरा निकाल के उसमें से लेड को एक्सक्रीट करते हैं, और इसमें हीमोडायलिसिस में किडनी के थ्रू सारा पूरी बॉडी का ब्लड, ठीक है। अब स्किन के अगर कांटेक्ट में आए तो क्या करेंगे, वॉश करेंगे उस एरिया को कैरोसिन से पंद्रह मिनट के अंदर अंदर, जिससे कि पॉइजन रिमूव हो जाए। Now coming to the postmortem changes. अब पोस्टमार्टम चेंजेस क्या होगा, देखो पोस्टमार्टम चेंजेस में दो चीज़ें होंगी, गैस्ट्रोएंटराइटिस होगा, मतलब कि स्टमक और इंटेस्टाइन के अंदर इन्फ्लेमेशन होगी और उन दोनों की म्यूकोसा में कंजेशन देखने को मिलेगा और इरोजन भी देखने को मिलेगा, पैची इरोजन, मतलब कई जगह पे पैचेस में इरोजन हो रखा होगा, ठीक है, म्यूकोसा डिसकॉन्टिन्यूस होगी। ब्लैक ऑफेंसिव स्टूल होंगे इंटेस्टाइन के अंदर due to formation of lead sulphide, ठीक है। अब आते हैं chronic lead poisoning. Chronic lead poisoning ना ज़्यादा कॉमन होती है as compare to acute lead poisoning. इसको हम प्लम्बिज्म, सैटर्निज्म, सैटरनाइन पॉइजनिंग, ये सब इसके नाम होते हैं, ठीक है। अब ये होती किस लिए है, होती किस वजह से है, तो इंडस्ट्री वर्कर्स जो paint industry, glazing industry, colour industry, dye industry और टिनिंग इंडस्ट्री में काम करते हैं, उन लोगों में। घरों में कैसे हो सकता है, हम घी को रखते हैं ना टिन्स में, तो उनके अंदर लेड होता है, तो उसकी वजह से हो सकता है, या फिर ऐसा कोई खाना जो टिन्स में बनाया गया हो, ठीक है। और मोबिलाइजेशन हो सकता है स्टोर्ड डिपॉजिटेड लेड, तो जो मैंने आपको बताया था ना कि जो लेड स्केलेटन में डिपॉजिट कर, करवा देता है कैल्शियम, तो वो जो डिपोजिशन हुआ है अगर वो मोबिलाइज होने लगेगा तो उसकी वजह से भी प्लम्बिज्म यानी कि क्रॉनिक lead poisoning हो सकती है। या फिर जो पाइप्ड वाटर आता है, जो लेड के बने हुए पाइप होते हैं उनसे जो पानी आता है, तो ड्रिंकिंग वाटर के थ्रू भी lead poisoning हो सकती है। अब देखते हैं कि साइंस एंड सिम्टम्स क्या आते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके साइंस एंड सिम्टम्स आपको अच्छे से याद रखना है। क्रॉनिक lead poisoning बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो सिम्टम होता है ना वो फेशियल पेलोर होता है, मतलब कि फेस पे येलोइशनेस आएगी, और ये अर्लीस्ट मोस्ट कंसिस्टेंट साइन होता है। सबसे पहले हमें यही देखने को मिलता है। होता किस लिए है? वेसोस्पाज्म की वजह से होता है, ठीक है। फिर होता है एनीमिया और पंक्टेट बेसोफिलिया। पंक्टेट बेसोफिलिया का मतलब है अगर ये आरबीसी है, इसके अंदर ना छोटे छोटे बेसोफिलिक ग्रैन्यूल्स बनने लग जाएंगे, हमें दिखेंगे, ठीक है। तो ये पंक्टेट बेसोफिलिया होता है। हाइपोक्रोमिक एनीमिया होता है, और होता क्यों है? Porphyrin metabolism, porphyrin ring RBC के हीमोग्लोबिन के अंदर होती है, ठीक है, तो उसमें इंटरफेरेंस की वजह से होता है। और ये जो पोरफायरिन रिंग है ना, ये एक्सक्रीट होगी यूरिन के थ्रू। लेड लाइन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको हम बर्टोनियन लाइन भी कहते हैं या लाइन ऑफ बर्टन भी कहते हैं, B U R T O N, Burton line. इसमें क्या होता है, सब एपिथेलियल डिपोजिशन हो जाता है लेड का, जहां पे टीथ और गम्स का जंक्शन है, ठीक है, ब्लू कलर की होती है line. Colic plus constipation, colic होगा और कॉन्स्टिपेशन होगा। इंटेस्टाइन, रीनल, यूट्रस, तीनों तरह का कॉलिक हो सकता है। और ऑब्स्टिनेट कॉन्स्टिपेशन होती है, जिसको हम बोलते हैं ड्राई बेली एक, बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेशन हमेशा उसको रहती है, ठीक है। ड्राई बेली एक, ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। पैरालिसिस होगा, रिस्ट ड्रॉप हो जाता है और फुट ड्रॉप हो जाता है। साथ में एनसेफेलोपैथी होती है। एनसेफेलोपैथी में क्या होगा, रिकरेंट कन्वल्जन्स हमें देखने को मिलते हैं और मेंटल डिटेरिएशन होगा और ऑप्टिक नर्व की एट्रोफी हो जाएगी। रीनोवास्कुलर मैनिफेस्टेशंस होते हैं। सो रीनोवास्कुलर मैनिफेस्टेशंस क्या होते हैं, हाइपरटेंशन हो सकता है, एथेरोस्क्लेरोटिक नेफ्राइटिस हो सकता है, ठीक है। अब रिप्रोडक्टिव मैनिफेस्टेशंस यहाँ पे देखते हैं। तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की जो मैनिफेस्टेशंस है वो क्या होती हैं, पर्सन स्टेराइल हो सकता है। मैंने आपको बताया था ना कि स्पर्मेटोजोआ का क्या करवा देता है ये, स्पर्मेटोजोआ में लिक्विफैक्शन टाइम को बढ़ा देता है सीमेन के, ठीक है, उसको हम बोलते हैं ब्लास्टोफोरिक इफेक्ट ऑन स्पर्मेटोजोआ। और डिसमेनोरिया कॉज कर सकता है वुमेन के अंदर, अबॉर्शन कॉज कर सकता है और डेड फीटस भी आ सकता है, ठीक है। एक फिनोमेना होता है जिसको हम बोलते हैं रेटिनल स्टिपलिंग। इसमें क्या होता है ना, जो लेड के पिगमेंट्स होते हैं ये एक्यूमुलेट हो जाते हैं रेटिना के अंदर, रेड लेड के पिगमेंट्स एक्यूमुलेट हो जाते हैं रेटिना के अंदर। अब जनरल फीचर्स होंगे क्या, वीकनेस होगी, एनोरेक्सिया होगा, फाउल ब्रेथ होगी, मेटालिक टेस्ट होगा और वर्टाइगो होगा, ठीक है। डायग्नोसिस कैसे करते हैं कि किसी को lead poisoning हुई है तो कॉलिक होगा, लेड कॉलिक बोलते हैं इसको। पंक्टेट बेसोफिलिया होता है, लेड लाइन जिसको मैंने बताया आपको बर्टन्स लाइन भी कहते हैं, वो आपको याद रखना है कि इसे बर्टन लाइन भी बोलते हैं। यूरिन में लेड आएगा, पोरफायरिन रिंग आती है यूरिन के अंदर, मतलब पोरफायरिन्स आते हैं यूरिन के अंदर, पोरफायरिन्स होते हैं जो हीमोग्लोबिन बनाने में काम आते हैं, वैसी रिंग होती है वो। और transverse opaque lines on ends of long bones due to deposition of lead, lead deposition की वजह से लॉन्ग बोन्स के एंड पे ट्रांसवर्स ओपेक लाइंस दिखेंगी। और जब हम एक्सरे करेंगे ना लीवर का तो हमें ओपेक दिखेगा लीवर, ठीक है।
ट्रीटमेंट क्या है? देखो, सबसे पहले तो एक्सपोजर से हटाना है। क्रॉनिक एक्सपोजर की वजह से lead poisoning हो रही है तो पेशेंट को सबसे पहले एक्सपोजर से हटाना है। अब जो स्टोर्ड हो गया है लेड उसके अंदर जा जाके, उसको हम दो तरीकों से रिमूव करेंगे। इन्हें बोलते हैं चिलेटिंग एजेंट्स, EDTA और ब्रिटिश एंटील्यूसाइट। इन दोनों के थ्रू हम एक्सक्रीशन करते हैं जो लेड स्टोर्ड हो गया है। पहले एक दूसरा प्रोसेस होता था जिसे हम बोलते थे डी लेडिंग, इस प्रोसेस को हम बोलते थे डी लेडिंग, ठीक है। अब वो प्रोसेस यूज़ नहीं होता, अब ये वाला प्रोसेस यूज़ होता है जिसे हम चिलेटिंग बोलते हैं। फिर डेली ओरल पेंसिलामीन होता है, और अगर पेशेंट को पैरालिसिस भी हो चुका है तो मसाज भी करते हैं, ठीक है। अब पोस्टमार्टम चेंजेस में क्या आएंगे, जो जो भी मैंने आपको साइंस एंड सिम्टम्स लिखवाए हैं ना, क्लिनिकल प्रेजेंटेशन, वही आते हैं पोस्टमार्टम चेंजेस के अंदर। क्या होता है, हाइपरप्लेजिया होता है इराइथ्रोब्लास्ट का और ल्यूकोब्लास्ट का, डिक्रीज्ड फैट सेल्स होते हैं, लॉन्ग बोन टीथ्स और नेल्स, इन सबको प्रिजर्व किया जाता है फर्दर एनालिसिस के लिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लेड की डिपोजिशन देखने को मिल सकती है। मेडिको लीगल एस्पेक्ट क्या है, एक्यूट पॉइजनिंग बहुत रेयर होती है लेड की और ये होमिसाइड के लिए भी यूज़ नहीं होता। क्रॉनिक पॉइजनिंग बहुत ही कॉमन है और चिल्ड्रन जो होते हैं वो ईजिली अगर वो पेंट को इंजेस्ट कर ले या फिर जो उनके क्रिब्स और टॉयज़ पे पेंट लगा हुआ है उसको इंजेस्ट कर ले तो उसकी वजह से उनको पॉइजनिंग हो सकती है। और सिंदूर के थ्रू भी क्रॉनिक पॉइजनिंग हो सकती है। लेड मोनोऑक्साइड जो होती है ये क्वैक्स के द्वारा यूज़ की जाती है सिफिलिस की एक रेमेडी के लिए, ठीक है। अब रेड लेड जो होता है ना ये एज अ कैटल पॉइजन भी यूज़ हो सकता है। सो ये था इसका मेडिको लीगल एस्पेक्ट, ठीक है, मेडिको लीगल एस्पेक्ट भी कर लिया हमने। Now coming to test क्या करेंगे lead poisoning का, तो दो तरीके से टेस्ट होता है, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव। क्वालिटेटिव टेस्ट में हम करते हैं HCl test, potassium iodide test, bicarbonate test और डाइथाइजोन टेस्ट। इनके मैकेनिज्म्स हमारे लिए समझने इतने इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। वैसे अगर आपको आउट ऑफ क्यूरियोसिटी देखना है तो आप वीडियोस देख सकते हैं, अवेलेबल है यूट्यूब के ऊपर। Inductive coupled plasma mass spectrometry इसका क्वांटिटेटिव टेस्ट होता है। सो ये थी क्रॉनिक और एक्यूट lead poisoning. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।